तो हाँ भाई फ्यूचर डॉक्टर्स, थोड़ी सी टेंशन हो रही है, कोई बात नहीं, होने दो। ये टेंशन ही इंसान को ये बताती है कि आपने कुछ किया है। और इस बात को बहुत अच्छे से समझना, जो आप एक्सपेक्ट कर रहे हो और जो रियलिटी है, यदि उसमें मैचिंग नहीं होती तो टेंशन आती है। यदि मान लो आपने प्रॉपर मेहनत की हुई है, मैं देख रहा था अभी आप लोगों के कमेंट्स, तो यदि आपने प्रॉपर मेहनत की हुई है और उस मेहनत के रिस्पेक्ट में आपको यदि मार्क्स आ रहे हैं तो आपको डिप्रेशन नहीं आएगा। लेकिन यदि आपने मेहनत कम करी है, मक्कारी करी है, तो फिर आप ये समझिए कि डिप्रेशन आएगा। तो अब इसके लिए क्या करें, कोई बात नहीं, आप इसके लिए पूरी मेहनत करो। और इस बात को यदि आप ईमानदारी से मेहनत करोगे ना, तो हो सकता है आपके मार्क्स इस तरीके से आए कि वो आपको इतना कॉन्फिडेंस दे जाएं कि अगले साल हो सकता है आप इंडिया के टॉप मेडिकल कॉलेज में पहुंच जाओ। तो इसीलिए इस बात को आप समझिए, जो होता है इसी को बोलते हैं ब्लेसिंग इन डिस्गाइज, कि कोई बात नहीं, इस बार नहीं हो पाया, अगली बार हो जाएगा। तो हमेशा अपने मन में रखो कि हिम्मत नहीं हारना है। क्या रखोगे? हिम्मत नहीं हारना है, बस हमारा काम है हमको पेपर देना है। समझ में आए, रिजल्ट अच्छा आए बुरा आए, कोई फर्क नहीं पड़ता। इस बात को जब आप ये सोचोगे ना, तो याद रखना आपको डिप्रेशन नहीं आएगा। आप इस बात को बहुत अच्छे समझो। जब आप एक्सपेक्टेशन रखोगे, मान लो आप एक्सपेक्टेशन रख रहे हो टेन एक्स और आपके आ रहे हैं मान लो फाइव एक्स और आप में कैलिबर है एक्स का, तो आपको डिप्रेशन आएगा, है ना। क्या होगा आप मुझे बताओ सर, आपको डिप्रेशन आएगा। तो इसलिए आप इस बात को समझिए कि जो, जो आपका एक्सपेक्टेशन है वो आपकी रियलिटी से मैच यदि कर रहा है तो डिप्रेशन नहीं आएगा। तो चलिए जरा जल्दी से इस चैप्टर को।